हेलो, नमस्कार, गुड इवनिंग। तहे दिल खुली बाहों और चेहरे पर मुस्कुराहट के साथ आप सबका स्वागत करता हूं मैं अपनी इस कश्ती में। मेरे दोस्तों, नाम है Boat and Stream नए चैप्टर का, यानी नाव और धारा। और प्यारे दोस्तों, शायद 2 या 3 दिन लगेंगे, पर इस टॉपिक में जितने तरह के क्वेश्चंस बनते हैं, चाहे वो किसी किताब में उठा के, चाहे वो प्रीवियस ईयर एग्जाम्स में, वो सारे क्वेश्चंस मैं आपको एक एक करके लेवल अप करते हुए कराऊंगा, जैसे कि हमने पहले पढ़ाया। याद रखना, अब तेरी गलियों में इश्क नहीं बवाल होगा, अब तेरी गलियों में इश्क नहीं बवाल होगा, तेरे दिखाए हर हंसी सपने पर अब सवाल होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, एक बार फिर आप सबका तहे दिल से शुक्रिया उत्कर्ष से जुड़ने के लिए। अब एक एक करके आपके सामने मैं क्वेश्चंस रखूंगा, उनके कंसेप्ट्स को हम लोग बोलते हैं जो डिस्कस करेंगे, आंसर्स देंगे, गलत होगा सही होगा सब अच्छा होगा, इस वादे के साथ में आगे बढ़ते हैं। प्यारे दोस्तों, मैं सीधे क्वेश्चन पर आऊँ, आपके लिए बेइंतहा तरह से बायलिंगुअल क्वेश्चंस लाया हूँ, जैसे कि मैं हर चैप्टर में लाता हूँ। तबीयत से पढ़ाऊंगा, तमीज से पढ़ाऊंगा, आपको भी मजा आएगा, मुझे भी मजा आएगा और अल्टीमेटली हमको रिजल्ट मिलेगा। बट उससे पहले हम कुछ कंसेप्ट्स को डिस्कस कर लेते हैं। Anjana, Babu, Ramdev, Sonu, Tarun, Ajay, Raju, Ramdev, Babu, Target, all in one, Mahadev, सबको गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, राधे राधे, जय हिंद, जय भारत, आदाब, सत श्री अकाल। अगर सेशन पसंद आए तो उसे लाइक करें, बिना वीडियो को क्विट मत करना। और अगर सच में एग्जाम्स के लिए सीरियस हो, सीजीएल की एग्जाम्स नज़दीक हैं, अगर सच में एग्जाम्स के लिए सीरियस हो तो यकीनन पूरा वीडियो देखना, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। प्यारे दोस्तों, अब देखो, कोई भी चीज चलती है, तुम पैदल चल सकते हो, तुम कार चला सकते हो, तुम स्कूटर चला सकते हो, तुम ट्रेन में बैठ सकते हो, हवाई जहाज भी उड़ता है, पर नाव जो होती है, Boat जो होती है, वो Boat मेरे दोस्तों, वो जो Boat होती है वो दो तरह के, देखो Boat सड़क पे तो चलती नहीं, तुम और मैं तो सड़क पे चलते हैं, ट्रेन पटरी पर चलती है, पर Boat पानी पे चलेगी। और पानी दो तरह का होता है। पानी होता है एक तो स्टिल वाटर में, क्या दोस्तों पानी तो होता है, एक पानी होता है स्टिल वाटर। कैसा पानी होता है? स्टिल वाटर होता है। स्टिल वाटर का मतलब क्या है? शांत जल होता है। क्या होता है मेरे दोस्त? शांत जल। अब अगर वो जल शांत है, अगर वो ठहरा हुआ जल है, वो स्टिल वाटर है, वो बह नहीं रहा, जैसे कोई तालाब है, चंडीगढ़ का सुखना लेक है, हमारे जोधपुर में कायलाना लेक है, और आपके शहरों में भी ऐसी बहुत सारी जगह होंगी जहां आप दोस्तों बारिश के मौसम में कोना ढूंढते रहते हो, ऐसी बहुत सारी जगह आपके भी शहरों में होंगी। तो अगर वैसी कोई वाटर बॉडी है जहां पानी ठहरा हुआ है, तो वहां पे मेरे दोस्तों Boat किसी स्पीड से चल सकती है। उस स्पीड को हम कहते हैं एक्स। क्या कहते हैं? एक्स। ये एक्स क्या है? नाव की शांत जल में चाल, नाव की शांत जल में चाल, speed of boat in still water.
आम शब्दों में कहें तो Boat की ओरिजिनल स्पीड, क्या? Boat की ओरिजिनल स्पीड, हाँ या ना? आपने बोला हाँ सर बिल्कुल सही है। अच्छा वैसे ही मेरे दोस्त, अब कोई दरिया बह रहा है जिसमें आपके और मेरे दोस्तों गम के आंसू हैं और वो बह रहा है, नदी बहती है, वैसे ही एक दरिया है, नदी है, नाला है, बह रहा है। Boat अपनी खुद की क्षमता से तो x kilometre प्रति घंटे की स्पीड से चल सकता है अपनी कैपेसिटी में तो, पर जब वो नदी में चलेगा दोस्तों, किसी Stream के विरुद्ध या अपोजिट चलेगा, नदी बह रही है, तो दो तरह से Boat इसमें ट्रेवल करेगी। या तो दोस्तों Boat चल रही है इधर और पानी भी बह रहा हो इधर, ये Stream यानी पानी भी इधर बह रहा हो, तो मेरे प्यारे दोस्तों इस तरह के मोशन को कहा जाता है डाउन Stream मोशन, यानी अनुप्रवाह, अनुकूल प्रवाह कहिए या अनुप्रवाह कहिए, डाउन Stream कहा जाता है। उतरना, क्या उतरना, तो उतरना आसान होता है, डाउन Stream उतरना, उतरना आसान होता है। तो जब पानी के डायरेक्शन में ही Boat बहेगी तो उसको सहारा मिलेगा। क्या मिलेगा दोस्तों उसको? उसको सहारा मिलेगा कि यार मैं पानी मुझे सामने से रोक नहीं रहा, वो मुझे आगे बढ़ने में हेल्प कर रहा है। अब ये जो Stream है दोस्तों, धारा जिसे हमने कहा, Stream जो है वो Stream भी किसी स्पीड से बहती होगी, उसे हम कहते हैं वाई। क्या कहते हैं दोस्तों? वाई। अब Boat की ओरिजिनल स्पीड x है और पानी बह रहा है y की स्पीड से। अगर आपका डाउन Stream मोशन है तो डाउन Stream में जो आपकी स्पीड होगी वो होगी Boat x speed से बहेगी, पानी उसे y speed से धक्का देगा, यानी x plus Y kilometre प्रति घंटे से नाव इसमें एक्चुअल चलेगी। हाँ या ना? सुन लेना, 5 मिनट में कंसेप्ट डिस्कस कर लें, फिर क्वेश्चन ही आएगा दोस्त, तुमको टेंशन नहीं लेना है, ठीक है। वैसे ही अगर Boat इधर बह रही है और पानी इसके अपोजिट आ रहा है, जो धारा है, जो पानी है मेरे दोस्त, वो इसके अपोजिट आ रहा है, तो इस तरह के मोशन को अप Stream मोशन कहा जाता है, यानी ऊर्ध्व प्रवाह कहा जाता है। क्या कहा जाता है दोस्तों? ऊर्ध्व प्रवाह, यानी पानी के अपोजिट जाना, पानी के ऊपर चढ़ना, अप Stream. और इसमें Boat एक्स स्पीड से चल सकती है, उसका इंजन एक्स स्पीड से उसको चला रहा है, पर सामने से पानी उसे रोक रहा है, अपोजिट है ना, पानी उसे रोक रहा है, पानी उसे रोक रहा है, तो उसकी स्पीड हो जाएगी x minus Y kilometre प्रति घंटा। क्या आप मेरी ये बात को समझ पाए हैं? सर कल क्लास नहीं चली थी। नीरज मैंने कल क्लास ली नहीं थी दोस्त। Pankaj sir, Madan sir class क्यों नहीं ले रहे हैं दोस्त? मदन सर अभी एक बहुत इंपॉर्टेंट असाइनमेंट में बिजी हैं, जैसे ही वो कंप्लीट होगा मदन सर फिर से क्लास लेंगे, ठीक है। Jyotsna, I try my best, ठीक है। हिमांशी अप Stream, यस, चलो समझ में आ रहा है यहां तक सबको। अब मेरे दोस्त एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज सुनना, एक एग्जाम्पल ले रहा हूं।
आपसे कहा कि जो डाउन स्ट्रीम स्पीड है, डाउन स्ट्रीम स्पीड है वो है 15 किलोमीटर प्रति घंटा, और जो अप स्ट्रीम स्पीड है वो है 9 किलोमीटर प्रति घंटा। तुम बताओ x की वैल्यू कितनी है और तुम बताओ y की वैल्यू कितनी है। अब आप इतना तो समझ जाना इस पूरे चैप्टर में मेरे दोस्त x और y क्या है। सर x है Boat की ओरिजिनल स्पीड यानी नाव की शांत जल में चाल, speed of boat in still water, और y क्या है दोस्तों, पानी की स्पीड, धारा का वेग है। Is that clear? अब मैं क्वेश्चन क्या बोला कि भैया जो स्पीड है down stream speed, down stream बोले तो अनुप्रवाह चाल, अनुप्रवाह जो चाल है वो है 15 किलोमीटर प्रति घंटा, और जो ऊर्ध्व प्रवाह चाल है या जिसे प्रतिकूल प्रवाह भी कहते हैं, दोस्त अगर मैं गलत लिख रहा हूं, मतलब मुझे ऊर्ध्व प्रवाह, अगर मैं इसको गलत तरह से लिख रहा हूं तो तुम समझ तो गए, ऊर्ध्व प्रवाह बोलते हैं, प्रतिकूल प्रवाह भी बोलते हैं, उसकी स्पीड है 9 किलोमीटर प्रति घंटा। तुमको नाव की शांत जल में चाल पूछें या तुमसे पानी की स्पीड पूछें, इन दोनों में से कोई कुछ भी पूछें तो कैसे निकालेंगे। अब इस क्वेश्चन को मेरे दोस्त बहुत सिंपली तरह से आपको याद रखना है, कारण बताऊंगा और फिर याद करवाऊंगा। मुझे बताओ डाउन स्ट्रीम स्पीड का मतलब क्या होता है? नाव की स्पीड प्लस पानी की स्पीड। अरे डाउन स्ट्रीम यानी पानी की धारा में बहने का मतलब क्या है? पानी की धारा में बहने का मतलब है Boat को पानी धक्का मारेगा, स्पीड जुड़ जाएगी, वो जुड़ के है 15। और ऊर्ध्व प्रवाह यानी अपस्ट्रीम स्पीड का मतलब क्या है कि नाव बह रही है, पानी सामने से रोक रहा है, यानी उसकी स्पीड को कम कर रहा है, कम करके यानी x minus y की स्पीड कितनी है सर? 9 है। अब गणित के हिसाब से दोस्त मुझे बताओ, अगर मैं इन दोनों समीकरणों को जोड़ लूं तो x plus x 2x, y और माइनस y cut जाएगा, 25 प्लस 9 24, तो x is equal to 12 kilometre प्रति घंटा। और वैसे ही अगर ये वापस लिखूं मैं x plus y is equal to 15 और x minus y is equal to 9, और अब मैं इन्हें घटाऊं तो x और माइनस x cut जाएगा और ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो y plus y 2y is equal to 15 minus 9 6, यानी y की स्पीड आ जाएगी 6/2, यानी 3 किलोमीटर प्रति घंटा। हाँ या ना? आपने बोला बिल्कुल सही है। अब इस चीज को मेरे दोस्त हमको याद रखना है, रीजन मैंने दे दिया पर आपको इस चीज को याद रखना है कि अगर हमको डाउन स्ट्रीम स्पीड और अपस्ट्रीम स्पीड अनुप्रवाह और ऊर्ध्व प्रवाह चाल दे दी जाए, दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करेंगे तो Boat की स्पीड मिलेगी और दोनों को घटा के 2 से डिवाइड करेंगे तो पानी की स्पीड मिलेगी। मेरे दोस्त डिटेल में आपको समझाने के लिए लिख रहा हूं, down stream speed plus up stream speed को जोड़ के 2 से डिवाइड करोगे तो आपको x मिलेगा। x का मतलब क्या है? नाव की शांत जल में चाल, नाव की शांत जल में चाल। और अगर आप डाउन स्ट्रीम स्पीड और अप स्ट्रीम स्पीड को घटा के 2 से डिवाइड करोगे तो आपको y मिलेगा। Y बोले तो धारा का वेग मिलेगा। इस कंसेप्ट को आप याद रखना। डाउन स्ट्रीम का मतलब पानी के साथ बहना जहां स्पीड x plus y होती है, और अप स्ट्रीम स्पीड मतलब पानी के अपोजिट बहना जहां आपकी स्पीड x minus y होती है। वो दोनों दे दी जाएं तो दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करने पे Boat की स्पीड और दोनों को घटा के 2 से डिवाइड करने पे पानी की स्पीड। हाँ या ना? Manoj thank you, Kuldeep, Joga, Anjana, Kuldeep, Priya, Ajay, Vikram, Jagriti, Mukesh sir दो ये क्लास रेलवे के एग्जाम के लिए भी है क्या? बिल्कुल है दोस्त, SSC की क्लास तो रेलवे वाले हूबहू पढ़ लें, कोई फर्क ही नहीं है कोर्स में, है ना। ग्रामीण हिंदी बोलिए सर। ग्रामीण हिंदी कैसी होती है वह? हिंदी तो हिंदी होती है। चलो अब टेंशन मत लो, ये सब समझ में आया बहुत बढ़िया, सोने पे सुहागा। नहीं आया तो उससे भी बढ़िया, क्योंकि क्वेश्चंस आपको चीज़ों को ज़्यादा बेहतर तरह से समझा सकते हैं। एक छोटा सा क्वेश्चन आपके सामने है, अंग्रेजी वाले इधर से देखें और हिंदी वाले ऊपर देखें। बोले एक नाव नदी के विपरीत धारा में, दोस्तों विपरीत धारा में, विपरीत धारा में मतलब x minus y, मतलब पानी के अपोजिट, 35 किलोमीटर की यात्रा 7 घंटे में तय करती है। मेरे दोस्त विपरीत धारा मतलब x minus y मतलब अपस्ट्रीम स्पीड, ऊर्ध्व प्रवाह चाल। आपने बोला हाँ सर ये उत्तर प्रदेश नहीं है, ऊर्ध्व प्रवाह है, ठीक है भाई। पानी के opposite, a boat can row 35 kilometre upstream, upstream 35 kilometre 7 hours. दोस्तों दूरी बटा समय क्या होती है सर? चाल होती है, स्पीड होती है, डिस्टेंस अपॉन Time. और बोला and the same distance down stream, distance 35 ही है पर अब वो जा रही है दोस्तों धारा के साथ डाउन स्ट्रीम इन 5 आवर्स। तो मुझे बताओ डाउन स्ट्रीम यानी अनुकूल प्रवाह चाल कितनी हो जाएगी सर? 35 किलोमीटर 5 घंटे में। क्या 5 घंटे में? तो 7 किलोमीटर्स पर आवर।
आपसे बोल रहे हैं तो आप बताइए स्थिर जल में नाव की गति, speed of the boat in still water. मेरे दोस्त, मुझे धरती निगल ले या बिजली मुझ पर गिर पड़े, अगर मैं झूठ कहूं कि मैंने थोड़ी ही देर पहले तुमको ये नहीं कहा कि अगर अपस्ट्रीम स्पीड और डाउन स्ट्रीम स्पीड दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करोगे तो Boat की स्पीड मिलेगी, और दोनों को घटा के 2 से डिवाइड करोगे तो पानी की स्पीड मिलेगी। आपसे बोल रहे हैं स्थिर जल में नाव की गति यानी x, और धारा का वेग पूछते तो y, दोनों को जोड़ो, 5 + 7 12/2 यानी 6 किलोमीटर प्रति घंटा, वही आपका आंसर है। अगर पानी की स्पीड पूछते तो दोनों को घटा के 2 से डिवाइड करते, 1 किलोमीटर प्रति घंटा पानी की स्पीड आती, हालांकि वो यहाँ पे नहीं पूछी है। अशोक लाभ कुमावत मुक्का खा लो क्योंकि तुमने आंसर 7 दिया जबकि आंसर 6 होना चाहिए। विपिन कुमार, तुम अशोक का हाथ पकड़ के आना ताकि तुम्हें भी साथ साथ मुक्का मिल सके। जिनका आंसर 6 नहीं है वो खाएंगे मुक्का, और जिनका आंसर 6 है वो खाएंगे मक्का। मक्का बोले तो भुट्टा, भुट्टा बोले तो समझ गए ना, वेरी नाइस, है ना। मैं कश्ती में अकेला तो नहीं हूं, मैं कश्ती में अकेला तो नहीं हूं, मेरे हमराह दरिया जा रहा है, मेरे हमराह दरिया जा रहा है। मेरे दोस्त, तो कभी जिंदगी में ये मत सोचना कि तुम अकेले चल रहे हो, तुम अकेले कभी नहीं होते, रास्ता तुम्हारे साथ होता है। तो मैं अकेला तो नहीं था, मैं कश्ती में अकेला तो नहीं था, मेरे हमराह दरिया बह रहा था। तो रास्ते में आप अकेले नहीं होते, रास्ते में रास्ता आपके साथ होता है। आगे बढ़े भाई। यस, अभी यहां पूछ रहा है अगर दूरी पूछ ले तो ये कौन पागल है जिसने पूछा दूरी? अरे दूरी तो 35 दे दी है ना क्वेश्चन में, तो पूछा हुआ क्यों पूछेंगे बताओ। अगला क्वेश्चन मेरे दोस्त, शांत जल में एक नाव की चाल 10 किलोमीटर प्रति घंटा है। The speed of a boat in still water is 10 है। Speed of a boat in still water is 10। मैंने बोला x की वैल्यू 10 दे दी। बोले यह धारा के प्रतिकूल यानी अपस्ट्रीम 6 घंटे में 45 किलोमीटर। दोस्तों 45 किलोमीटर, 45 किलोमीटर इन 6 आवर्स, तो स्पीड हो गई 7.5। मैं कह रहा हूं अगर कुछ एक्स वाई लिखोगे तो पाप लगेगा। यहां पूछ रहे हैं धारा की चाल बताओ, the speed of the stream is. मुझे एक बात बताना, नाव की शांत जल में चाल 10 थी, मतलब अगर नाव को कोई धक्का ना लगाए और कोई रोके ना तो नाव 10 की स्पीड से चल पड़ेगी।
अगर नाव को कोई धक्का ना लगाए और कोई रोके ना तो उसकी ओरिजिनल स्पीड 10 है, पर जब पानी रोकता है तो 7.5 हो जाती है। मैं कह रहा हूं एक्स वाई लिखा भी ना दोस्तों तो पाप लगेगा। मैं ओरिजिनल 10 है, मुझे सामने से कोई रोकेगा तो 7.5 हो जाएगी। बताइए मुझे कितना रोका गया? सर आपको 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा रोका गया। तो वो 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा नदी में कौन रोकेगा बताओ? नदी में वो तो रोकेगी नहीं, तो मैं नदी में तो पानी रोकेगा। तो 2.5 मेरे दोस्तों, ऑप्शन ए। आप चाहें तो मैं एक्स वाई लिख के बताऊंगा पर वो यूजलेस होगा। आपसे कहा ना एक नाव की शांत जल में चाल 10 है, मतलब वो ओरिजिनल स्पीड 10 है। पानी के अपोजिट 6 घंटे में 45, तो 6 घंटे में 45 का मतलब स्पीड 7.5। तो पानी ने कितना खाया? सर पानी ने 2.5 खा लिया, तो 2.5 भैया पानी की स्पीड हो गई। समझ रहे हो, है ना? हाँ, B plus S लिखो या X plus Y लिखो, एक ही बात है दोस्त। तुम ये समझ सकते हो कि B बोलो या S बोलो, पर मैंने S क्यों नहीं लिखा क्योंकि कई बार कंफ्यूजन में लोग S को 5 पढ़ लेते हैं। हिंदी वाला कहेगा सर Stream क्यों बोलते हो, धारा बोले तो धारा को D लिखूं क्या? तो X और Y बोलो या B और S बोलो, तो छोटी बातों का टेंशन नहीं लेना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, चलिए क्वेश्चन। दोस्तों कोई भी क्वेश्चन आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आपको जाना है हमारे टेलीग्राम चैनल पर जिसका नाम है SSC उत्कर्ष। क्या नाम है दोस्त? SSC उत्कर्ष। उस पर जाना है, आपको हर क्लास की PDF मिल जाएगी जिसे आप इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। क्लास में जो लिख रहा हूँ, जैसा लिख रहा हूँ ना, ये वाइट और येलो और ब्राउन सब कुछ एज it is मिलने वाला है, ठीक है। क्वेश्चन देखिए, बोले एक व्यक्ति किसी ऊर्ध्व प्रवाह, ऊर्ध्व प्रवाह यानी पानी के अपोजिट अपस्ट्रीम की दूरी 10 मिनट में खे सकता है। खे सकता है मतलब वो जो नाविक बोलता है, नाविक चलाता है उसको खेना बोलते हैं, ठीक है। तो ऊर्ध्व प्रवाह 10 मिनट में खे सकता है 1 किलोमीटर की दूरी। दोस्त अगर कॉमन सेंस लगाओ, हर चीज में Maths लगाओगे तो दिक्कत है। 10 मिनट का 6 गुना 1 घंटा होता है कि नहीं होता है? अरे 10 मिनट का 6 गुना 1 घंटा होता है कि नहीं होता है? 60 मिनट। तो 1 किलोमीटर का 6 गुना 6 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगा ऊर्ध्व प्रवाह। यानी मैं अपस्ट्रीम स्पीड, उसकी ऊर्ध्व प्रवाह चाल को कह सकता हूं 6 किलोमीटर प्रति घंटा। बोलो जय माता दी। Very nice. Sir आपकी चोटी अल्लाह अर्जुन जैसी लग रही है। विपिन, मैं अल्लाह अर्जुन की चोटी मेरे जैसी लगती है। मैं 2 साल से ऐसा बाल बना रहा हूं, वो अभी बनाने लगा है, ठीक है। Very nice. Narendra, देखो आप लोगों ने आंसर दे दिया। सच में दोस्तों आप लोगों को पढ़ाने का मजा ही यही है कि आप लोग तबीयत से पढ़ते हैं, मतलब आप लोगों में काम चोरी नहीं है। बातें भी करते हो, आधे लोग लड़कियों से बातें भी करते हैं, पर सबका आंसर जरूर आता है। Very nice. अब क्या कह रहे हैं, और अनुप्रवाह 4 मिनट में 1 किलोमीटर खे सकता है। दोस्तों अब मुझे बताओ, 4 मिनट का 15 गुणा 60 मिनट यानी 1 घंटा होता है कि नहीं होता है? आपने बोला हाँ। तो 1 किलोमीटर 4 मिनट में, तो 1 घंटे में कितना सर? 15 गुना, यानी ऊर्ध्व प्रवाह तो पहले मिल गई थी, डाउन स्ट्रीम स्पीड यानी अनुप्रवाह चाल मिल गई उसकी 15 किलोमीटर प्रति घंटा। आपसे कह रहे हैं प्रवाह की गति, the speed of the stream. दोस्तों आपको अपस्ट्रीम स्पीड और डाउन स्ट्रीम स्पीड दोनों जब देंगे तो दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करने पे आपको Boat की स्पीड मिलेगी और दोनों को घटा के 2 से डिवाइड करने पे आपको पानी की स्पीड मिलेगी। आपको पानी की स्पीड पूछ रहे हैं तो आपने 15 और 6 को घटाया मेरे दोस्तों और 2 से डिवाइड किया तो तुमको मिला 4.5 किलोमीटर प्रति घंटा। ऑप्शन ए तुम्हारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। मुझे बताओ दोस्तों, क्या ये क्वेश्चंस आलिया भट्ट भी 10 सेकंड ज्यादा लेगी क्या? मुझे एक बात बताओ, आलिया भट्ट भी 10 सेकंड से ज्यादा नहीं लेगी, तुम तो फिर भी समझदार हो, तो यहां तक तुमको एक चीज तो समझ में आ गई होगी। देखो मैं सिखा नहीं रहा हूं, मैं प्रैक्टिस करवा रहा हूं, क्योंकि एक शिक्षक आपको सिर्फ प्रैक्टिस करवा सकता है। क्वेश्चन पढ़ोगे तो अपने आप सीखोगे। क्वेश्चन कह रहा है कि अपस्ट्रीम स्पीड कब दी है और डाउन स्ट्रीम स्पीड कब दी है, मैं रटवा नहीं रहा। यहां पे एक चीज जो कुछ लोग को समझ नहीं आई होगी, मैंने 15 गुना 6 गुना क्या किया है, तो मैंने कहा भाई एक सिंपल सी बात बता, 1 किलोमीटर 10 मिनट में स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है? Distance upon time. पर Time ये तो किलोमीटर है तो ये मिनट में नहीं चाहिए, ये किस में चाहिए सर? ये घंटे में चाहिए। तो घंटे के लिए डिवाइड बाय 60 करेंगे, ये 60 कहाँ चला जाएगा? ऊपर, तो 60 ऊपर चला जाएगा, तो 60/10 कितना होता है? 6। तो यही तो मैंने कॉमन सेंस लगा के लिखा था, तुम पूरा मेथड लगा लो कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, बस Time ही वेस्ट हुआ है। उसी तरह और अनुप्रवाह 4 मिनट में, अनुप्रवाह दूरी सेम है, डाउन स्ट्रीम 4 मिनट में, तो जो स्पीड है वो हो जाएगी 1 किलोमीटर 4 मिनट में। इस मिनट को भी घंटों में चेंज किया, 60 चला गया ऊपर, तो 60/4 आपका वैल्यू आया 15। तो अब उसको दिमाग लगा के जल्दी करते हो या पूरा मेथड लगाते हो, that is your choice. क्या? That is your choice. पर उसके बाद क्या करना है ये आपको समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ते हैं, moving to the next question मेरे दोस्त। बोले एक आदमी धारा के विपरीत 15 मिनट में 3/4 किलोमीटर नाव खींच सकता है। दोस्तों 15 मिनट में 3/4 किलोमीटर, Speed is equal to 3/4 kilometre, speed is equal to distance upon time. Time है 15 मिनट, तो 15 मिनट को घंटों में चेंज कर दिया। ये गया 4 बार, आया 3/4 इंटू 4, तो आया 3 किलोमीटर प्रति घंटा। ये कौन सी स्पीड आई? विपरीत, यानी अपस्ट्रीम। तो अपस्ट्रीम स्पीड आ गई 3 किलोमीटर प्रति घंटा। तथा उसी दूरी को वापस तय करने में 10 मिनट लगते हैं। वापस तय करना मतलब डिस्टेंस तो अभी भी 3/4 किलोमीटर है, डाउन स्ट्रीम स्पीड की बात कर रहा हूं, डिस्टेंस तो अभी भी 3/4 किलोमीटर है, पर Time कितना है? 10 मिनट। तो मिनट को घंटों में चेंज किया, ये 3 से गया 2 बार, आया 1/4 इंटू 2, यानी मेरे दोस्तों 1/4 इंटू 2 का मतलब हो गया 0. क्या क्या कर दिया मैंने न, वापस तय करने में 10 मिनट लगते हैं, 10 मिनट लगे ना, तो 1/4 10/6 2 गया, तो ये 3 1/4, सॉरी गलत हो गया है ना, 60 था। तो ये आया आपका 3/4 डिवाइडेड बाय 1/6, तो 3 6 18, ये गया 3 बार, ये गया 2 बार, यानी 9/2 बोले तो 4.5। आपसे बोल रहे हैं स्पीड ऑफ करंट, धारा की चाल बताओ। दोस्तों धारा की चाल, आपको डाउन स्ट्रीम स्पीड 4.5 मिली, अपस्ट्रीम स्पीड 3 मिली, धारा की चाल यानी दोनों को घटाओ और 2 से डिवाइड करो, 4.5 और 3 को घटाओ और 2 से, अच्छा क्या पूछ रहे हैं, रेशियो, रेशियो पूछ रहे हैं, ओके। दोस्तों मेरी बात को जरा गौर से सुनना, ठीक है। दोनों को जोड़ो सर, 3 और 4.5 7.5 होता है, और दोनों को घटाओ सर, दोनों को घटाएंगे तो 1.5 होता है, पॉइंट से पॉइंट हटाओ, यही इनका रेशियो आ गया 5:1, यही इनका रेशियो आ गया 5:1। आपने बोला सर डिवाइड बाय 2 क्यों नहीं किया? मैंने कहा रेशियो में डिवाइड बाय 2 करते हैं तो भी तो वो कटता ही है ना। तो आपको अगर केवल रेशियो ही पूछा है, हालांकि दिमाग नहीं भी दौड़ाओगे तो आपको पता है कि सर दोनों चीजें मिल गई, दोनों को जोड़ा 7.5, 7.5 का आधा 3.75, 3.75, और दोनों को घटाओ 1.5, 1.5 का आधा सर 0.75, और अब पॉइंट से पॉइंट हटाओ अभी भी 5:1 आएगा। पर और अगर दिमाग लगाओ तो दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करना है, भाई डाउन स्ट्रीम स्पीड और अप स्ट्रीम स्पीड को दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करना है और दोनों को घटा के 2 से डिवाइड करना है, तो ये तो 2 से 2 कट जाएगा। दोनों को जोड़ो और दोनों को घटाओ, रेशियो मिल सकता है, वैल्यू नहीं रेशियो मिल सकता है। तो मैंने बोला ये है 4.5 और 3 7.5, और ये है 4.5 माइनस 3 1.5, पॉइंट से पॉइंट हटाया, 5:1 आपका फाइनल आंसर है। हाँ Time का रेशियो निकाल लें, हाँ हाँ बिल्कुल Time का रेशियो भाई जो दिमाग में आए कर लो। जैसे सेम डिस्टेंस है, 15 मिनट में तय किया और 10 मिनट में तय किया, कितना आया सर 3:2। Time का रेशियो 3:2 तो स्पीड का रेशियो 2:3। Time का रेशियो 3:2 तो स्पीड का रेशियो 2:3। दोनों को जोड़ो आया 5, दोनों को घटाओ आया 1। दोनों को जोड़ो आया 5, दोनों को घटाओ आया 1। फाइन, मतलब कुछ भी दिमाग में आए ना कर लो भैया, पेन चलाओ बस जल्दी से जल्दी, है ना। राहुल राजस्थान ऐसा ही देखो, यूट्यूब पे तुम टीचर से किताबें मत पूछा करो, ऐप क्लासेस में किताबों के नाम बताता रहता हूं मैं, यूट्यूब पे you can not ask for किताबें। मतलब भगवान ना करे पर मेरे मुंह से कभी किसी किताब के लिए गलत निकल जाए वो मुझ पे केस कर देगा क्या। सुनो भाई, एक आदमी धारा के विपरीत अपस्ट्रीम 15 मिनट और डाउन स्ट्रीम 10 मिनट में सेम डिस्टेंस 3/4 किलोमीटर। दोस्तों ये Time का रेशियो है, कितना सर 3:2, तो स्पीड का रेशियो कितना आया सर 2:3। दोनों को जोड़ो और 2 से डिवाइड करो और दोनों को घटाओ और 2 से डिवाइड करो, 2 से 2 कट गया, आया 5:1। Is that clear? Option 4। अगला क्वेश्चन देखो मेरे दोस्त, करके दिखाओ, करके दिखाओ फटाफट से। ये मेरे स्क्रीन पे कोई और वीडियो क्यों चला रहे हो वे? ए हीरो, मेरे स्क्रीन पे कोई और वीडियो क्यों चला दी तुमने? हाँ, एक तो भाई जितने भी लोग लाइव है ना वो फटाफट से वीडियो को लाइक जरूर कर दें, ठीक है। उस लाइक की संख्या से मुझ तक बहुत मोटिवेशन पहुंचता है दोस्त, ठीक है, बहुत मोटिवेशन पहुंचता है, लाइक जरूर कर देना। आंचल जी को हाय बोल रहा है रोहित, आंचल हाय बोल देना बच्चे को, ठीक है। हाँ, नहीं तो आजकल क्या है लोग पिक्चर देख देख के जो है गलत चीजें सोच लेते हैं। और रोहित तुम मुझे हाय क्यों नहीं बोलता बे? तो आंचल को हाय बोल रहा है, मुझे क्यों नहीं हाय बोलता?
हाँ नेहा शुक्ला, नेहा यार आधे घंटे में मैंने 5 क्वेश्चन भी नहीं करवाए हैं, फिर भी तुम्हें लग रहा है मैं फास्ट करा रहा हूँ। चलो मैं थोड़ा और धीमे करवाता हूँ, है ना, don't worry. Ashok, Ritu, Lokesh, Golu, Simple Patel, Bane Singh Thakur, invisible Saurabh. देखो आंसर, बोले एक व्यक्ति स्थिर पानी में, स्थिर पानी बोले तो शांत जल में 4 किलोमीटर प्रति घंटे की दर से तैर सकता है। यदि पानी की स्पीड 2 हो तो 10 किलोमीटर ऊर्ध्व प्रवाह तैरने के लिए उसे कितना समय लगेगा? दोस्तों बोल रहा है ऊर्ध्व प्रवाह, बोल रहा है अप स्ट्रीम, तो मैंने बोला ऊर्ध्व प्रवाह उसकी स्पीड कितनी होगी, अप स्ट्रीम स्पीड कितनी होगी। स्थिर पानी में 4 है और पानी की स्पीड 2 है, तो कितनी हो गई सर? 2 किलोमीटर पर आवर। उसे तैरना कितना है सर? 10 किलोमीटर्स तैरना है। Time taken by him to swim 10 kilometres. Up stream, तो अप स्ट्रीम स्पीड तो उसकी 2 की 2 है। Time का फॉर्मूला डिस्टेंस अपॉन स्पीड कितना आया सर? 5 घंटे आ गया। 5 घंटे बोले तो ऑप्शन सी करेक्ट है। इसके लिए अगर पेन भी छू लिया होता दोस्तों तो समझ लीजिए कि जिंदगी में कभी विवाह नहीं हो पाएगा, मतलब इतने लल्लू हुए तो। साफ बोला है ना, स्थिर पानी में 4 है, मतलब बिना किसी पानी के बहाव के वो 4 की स्पीड से तैर सकता है, और पानी है 2 का, मतलब पानी के साथ जाएगा तो 4 + 2 6 की स्पीड होगी, पानी के अपोजिट जाएगा तो 4 - 2 2 की स्पीड होगी। बोले पानी के अपोजिट ही जाना है 10 किलोमीटर, मैंने बोला 10 किलोमीटर जाएगा तो 5 घंटे लग जाएंगे 2 की स्पीड से, है ना। तनुज, अगला क्वेश्चन देखो भैया सब लोग। हाँ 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 हाँ, कट तो नहीं रहा है ना, पूरा दिख रहा है ना भाई सबको? हाँ, बोले एक व्यक्ति नाव द्वारा धारा के प्रवाह के विपरीत दिशा में अप स्ट्रीम 3/4 किलोमीटर 1.5 घंटे में कवर करता है और 13 किलोमीटर पानी के साथ में 2 घंटे में तय करता है। What time will that boatman take to cover 90 kilometers in still water? 90 kilometre शांत जल में तय करने में कितना समय लगेगा? दोस्तों 10 सेकंड में आलिया भट्ट इसका आंसर दे देगी। कितने सेकंड में दे देगी? 10 सेकंड में दे देगी। और अगर तुमने इससे ज्यादा समय लगाया दोस्तों तो तुम करण जौहर हो। क्या हो तुम? करण जौहर हो। महेंद्र अहिरवर नमस्कार दोस्त। Mandeep, Mahendra, Mansi, invisible, JS Khardiya, Hills Richard, Chandan Vats. Chandan वत्स, चंदन ये वत्स तुम्हारा सरनेम है, है ना? चंदन कमेंट करो तो तुम कहाँ से हो एक बार बताओ। मोहम्मद नफीस अहमद सर कल क्लास नहीं ली थी क्या? नहीं ली थी दोस्त, कल थोड़ा सा बिजी था। अक्षय गौड़ सर मेरा प्रणाम, बिल्कुल मेरे को भी, मेरे तरफ से भी आपको प्रणाम, राम राम सबको। हिल्स रिचर्ड कह रहा है सर जवाब दो, काय का जवाब चाहिए भाई? हाँ बताइए क्या आंसर होगा? 24 होगा, 5 होगा, 20 होगा? अलग अलग आंसर दे रहे हो भाई, क्या मतलब है बताओ। ध्यान से सुनना। बोले विपरीत, विपरीत यानी अपस्ट्रीम। अब मैं स्पीड का फॉर्मूला लगा रहा हूं। स्पीड का फॉर्मूला होता है, देखो डिस्टेंस कितना है, 4 × 3 12 + 3 15/4। Distance upon time, time 1.5 घंटा, 2 एकम 2 + 1 3/2 डिवाइडेड बाय 3/2। तो ये जाएगा 5 बार, ये जाएगा 2 बार, आया 2.5। कितना आया दोस्त? 2.5 आ गया। हाँ या ना? आपने बोला ओके सर। फिर क्या कह रहे हैं? फिर कह रहे हैं 13 किलोमीटर प्रवाह की दिशा में, यानी डाउन स्ट्रीम 2 घंटे में। दोस्तों डाउन स्ट्रीम पानी के डायरेक्शन में 13 किलोमीटर 2 घंटे में, यानी 6.5 किलोमीटर पर आवर। अरे हाँ या ना? अब आप मुझे बताओ, मुझे स्टिल वाटर, शांत जल में पानी की, शांत जल में नाव की चाल चाहिए, तो मैं जानता हूं कि x निकालना है, यानी दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करना है, 6.5 प्लस 2.5 बोले तो 9/2, यानी 4.5 या 9/2 ही लिख लो, एक ही बात है। ये तो स्पीड है दोस्त। जब हम अपस्ट्रीम स्पीड और डाउन स्ट्रीम स्पीड दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करते हैं, मैं बता चुका हूं ना, आप पहले मिनट से अगर जुड़े हैं तो मैं बता चुका हूं आपको, तो आपको क्या मिलती है? पानी की, नाव की स्पीड मिलती है शांत जल में, स्टिल वाटर में। बोले 90 किलोमीटर जाना है, मैंने कहा 90 किलोमीटर जाना है 9/2 की चाल से, तो तुमको 20 घंटे लगेंगे। Option 1 is the correct answer. हाँ देखें, जिसकी Maths वीक है उसे Maths पढ़नी चाहिए। The brown girl doll, पहले तो नाम चेंज कर लो तुम, ये the brown girl doll क्या होता है? हैं तुम्हारा कोई नाम होगा घर पे, पापा ब्राउन गर्ल नहीं बोलते होंगे, डॉल बोल सकते होंगे I guess, पर ब्राउन गर्ल तो नहीं बोलते होंगे, है ना? Very nice. तो भैया आप लोग खूब पढ़िए, मतलब कितना पढ़िए ये कोई सीमा नहीं है, जितना समय मिले। अब कोई आदमी, मेरा एक स्टूडेंट है, वो रात को एटीएम में चौकीदारी करता है, दिन में पढ़ाई करता है, कम ही Time होता है उसके पास, तो कम जितना मैक्सिमम Time निकाल सकते हो उतना दीजिए। ओके, अगला क्वेश्चन।
आंसर चाहिए, जो नहीं देगा वो खाएगा मुक्का। क्या खाएगा? मुक्का खाएगा। सोनू, अंजना, चिल्स, अशोक, और जल्दी जल्दी कमेंट जा रहे हैं, मैं आप लोग के आंसर नहीं कर पाया, नहीं देख पाया हूँ। इसका आंसर दो, नया क्वेश्चन तुम्हारे सामने है। <clears throat> जल्दी से जल्दी बताओ। बोले एक व्यक्ति 1 घंटा 20 मिनट में पानी की धारा के विपरीत दिशा में 4 किलोमीटर दूरी तय करता है और केवल 24 मिनट में उसी स्थान पर वापस आ जाता है। दोस्तों धारा के विपरीत यानी अपस्ट्रीम, तो मुझे बताओ अपस्ट्रीम स्पीड उत्तर प्रदेश चाल मतलब ऊर्ध्व प्रवाह चाल कैसे निकलेगी? Sir distance upon speed, distance upon time. 1 घंटा 20 मिनट, मेरे प्यारे दोस्त 1 घंटा 20 मिनट, 20 मिनट का मतलब 1/3 हुआ, तो 3 एकम 3 प्लस 1 4/3 घंटा। क्या? 4/3 घंटा। तो 4/3 करोगे आएगा 3 किलोमीटर प्रति घंटा। बोले एन can row back, वापस लौट जाता है। दोस्तों वो पानी के अपोजिट गया तो लौटते समय पानी के साथ आया होगा, यानी वो डाउन स्ट्रीम है, ये कॉमन सेंस लगाना। वापस आता है 24 मिनट में। मेरे दोस्त 24 मिनट का मतलब क्या हुआ? सर 2/5 घंटा हुआ, 2/5 घंटा हुआ। तो 2/5 घंटा, डिस्टेंस अभी भी 4 है पर 2/5 घंटा यानी कितना हो गया मेरे दोस्त? 10 किलोमीटर प्रति घंटा। क्या? 10 किलोमीटर प्रति घंटा। अब क्या कह रहे हैं? अब कह रहे हैं how much time will he take to row 13 kilometres in still water. ये मैंने गलत तो नहीं किया है ना? 4 किलोमीटर, 4 किलोमीटर 2/5 घंटे में ये जाएगा, 2 बार 2 पंजे 10 हो जाएगा। ठीक किया है मैंने तो शायद, ओके। अब क्या कह रहे हैं कि आपको जाना है स्टिल वाटर में, यानी x की वैल्यू निकालनी है। मेरे दोस्त अनुकूल प्रवाह चाल और प्रतिकूल प्रवाह चाल, डाउन स्ट्रीम स्पीड और अपस्ट्रीम स्पीड दोनों मिल गई, तो दोनों को जोड़ो और 2 से डिवाइड करो, तो 13/2 स्पीड है शांत जल में चलने की। तो शांत जल में 13 किलोमीटर जाना है, Time कितना लगेगा? मैंने बोला डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तुझको लगेगा 2 घंटा। Option 1 is the correct answer.
I hope तेज नहीं चल रहा हूं मैं। सर थ्योरी कहाँ है बता दो। मेरे दोस्त अगर तुम स्टार्टिंग से जुड़े हो तो मैंने बहुत तसल्ली से आज जितना काम आ रहा है उतना थ्योरी मैंने आपको बताया। इनफैक्ट मैंने अभी तक कुछ बताया ही कहाँ है, मैंने अभी तक केवल इतना सा बताया है मेरे दोस्त, सब लोग सुनना कि अपस्ट्रीम स्पीड क्या होती है। सर अपस्ट्रीम स्पीड होती है जब नाव धारा के अपोजिट जाए, जब Boat पानी के अपोजिट जाए। डाउन स्ट्रीम स्पीड क्या होती है? जब नाव पानी के साथ जाए। तो जब पानी के साथ जाएगी तो पानी की स्पीड उसमें जुड़ जाएगी, और जब पानी के अपोजिट जाएगी तो पानी की स्पीड कम हो जाएगी उसकी ओरिजिनल स्पीड में से। यहाँ x क्या है सर? उसकी शांत जल में चाल है, उसकी स्पीड है शांत जल में, जब पानी ना धक्का दे रहा हो ना रोक रहा हो। और y क्या है सर? Y पानी की स्पीड है। तो जब पानी के विरुद्ध जाओगे तो पानी की स्पीड आपकी स्पीड में से कम कर लेना, क्योंकि वो सामने से प्रतिरोध आ रहा है, रेजिस्टेंस आ रहा है। और जब आप पानी के साथ जाओगे तो पानी की स्पीड आपको धक्का देगी, यानी आपकी स्पीड बढ़ा देगी। और जब अपस्ट्रीम स्पीड और डाउन स्ट्रीम स्पीड दोनों दे दें, जब अपस्ट्रीम स्पीड और डाउन स्ट्रीम स्पीड दोनों दे दें, दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करोगे तो Boat की स्पीड मिलेगी, और दोनों को घटा के 2 से डिवाइड करोगे तो आपको पानी की स्पीड मिलेगी। यही मैंने आज बताया है और इसी पे सारे क्वेश्चंस करवा रहा हूं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए। हाँ, श्री गंगानगर से राम राम, तुमको भी जोधपुर से आशीर्वाद मेरे दोस्त। Saini girl a yes sir, ऊपर से समझ में नहीं आया, दोबारा बताओ। ऊपर से ये देखो ना, सारे क्वेश्चंस आज एक जैसे हैं, टेंशन मत लो तुम, तुम्हारी जब जोरदार प्रैक्टिस हो जाए ये कोशिश करो, सारे क्वेश्चंस एक जैसे हैं, पिछला समझ में नहीं आया तो ये समझ लो, है ना, एक ही बात है, फिक्र मत करो। बोले एक व्यक्ति स्थिर पानी में 7.5 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से नौका चला सकता है, मतलब x की वैल्यू है 7.5। उसे नदी के विरुद्ध जाने में उसकी धारा के साथ जाने से दुगना समय लगता है। दोस्तों अब आया एक तबीयत वाला क्वेश्चन। कौन सा क्वेश्चन आया? तबीयत वाला क्वेश्चन आया। एक बात को जरा गौर से सुनना, एक बात को जरा गौर से सुनना सब लोग, ठीक है। थोड़ा छोटा कर दिया है, चलो पहले वापस एक बार बड़ा, इसको बड़ा ही रखता हूं, देखो एक बार, है ना। इस लाइन को भूल जाओ, इसके बाद से देखो, उसे पता चलता है कि उसे नदी के विरुद्ध जाने में धारा के साथ जाने से दुगना समय लगता है। मतलब Time की बात कर रहा है, डाउन स्ट्रीम में अगर उसे Time 1 लगता है तो अप स्ट्रीम में उसे Time 2 लगता है। मैंने बोला बात तो बिल्कुल सही है, बात तो बिल्कुल सही है। बोले धारा की स्पीड कितनी है? अब दोस्तों मुझे एक बात बताओ, ये किस किस के रेशियो हैं? सर ये रेशियो हैं अनुकूल प्रवाह चाल के और प्रतिकूल प्रवाह चाल के, डाउन स्ट्रीम स्पीड के और अप स्ट्रीम स्पीड के। मुझे बताओ रेशियो है तो रेशियो में ही मुझे Boat की स्पीड और पानी की स्पीड के रेशियोज बताओ। तो आप कहोगे सर दोनों को जोड़ के 2 से डिवाइड करो तो Boat की स्पीड आएगी, और दोनों को घटा के 2 से डिवाइड करो तो पानी की स्पीड आएगी। ये असली वैल्यू नहीं है, रेशियो है, तो ये भी तो रेशियो ही निकाल रहा हूं, यहां पे भी मैं असली नहीं निकाल रहा हूं, हाँ या ना? पर मैंने ही तुमको बताया और तुम जानते हो कि असली वैल्यू अगर होती तो डाउन स्ट्रीम स्पीड और अप स्ट्रीम स्पीड को जोड़ के 2 से डिवाइड करने से Boat की स्पीड आती है शांत जल वाली, और अगर घटा के 2 से डिवाइड करूंगा तो पानी की स्पीड आएगी। ध्यान से सुनना, ये Time का रेशियो है, Time का रेशियो है, तो स्पीड का रेशियो क्या होगा सर? स्पीड का रेशियो 2:1, और स्पीड के रेशियो में ही आगे x और y की वैल्यू भी आ जाएगी। x की वैल्यू आ जाएगी 1.5 और y की वैल्यू आ जाएगी 0.5। Time का रेशियो 1:2, तो स्पीड का रेशियो 2:1। दोनों की स्पीड को जोड़ के 2 से डिवाइड करूंगा तो Boat की स्पीड, और घटा के 2 से डिवाइड करूंगा तो 2 - 1, 1/2 आधा पानी की स्पीड। आपने बोला हाँ। बोले स्थिर पानी में 7.5 किलोमीटर प्रति घंटा, यानी ये असली वैल्यू किसकी है सर? ये असली वैल्यू x की है, तो 7.5 किसके बराबर है सर? 1.5 के बराबर है। आपसे बोल रहे हैं धारा की गति, speed of stream, speed of stream के लिए 0.5 से मल्टीप्लाई कर दो, पॉइंट से पॉइंट गया, 5 इंटू आधा 2.5 किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन सी करेक्ट है। समझ पा रहे हो कि नहीं हिरनाथ, आरती, अंजना, संदीप, अजय, मीना? सर जी 100 रुपए वाली क्लास कब से चलेगी? भाई 100 रुपए वाली क्लास चल रही है, नई लॉन्च कब होगी मैं बताऊंगा, ठीक है। अरे हाँ या ना, है ना, फटाफट से करो एक बार इसको।
हाँ जी, सबके आंसर्स आ रहे हैं, बिल्कुल मैं देख पा रहा हूं सबके आंसर्स आ रहे हैं। आंखों में रहा दिल में उतर कर नहीं देखा, आंखों में रहा दिल में उतर कर नहीं देखा, कश्ती के मुसाफिर ने समंदर नहीं देखा, कश्ती के मुसाफिर ने समंदर नहीं देखा। दिल में रहा, आंखों में रहा, दिल में उतर कर नहीं देखा, कश्ती में सवार ने समंदर नहीं देखा। तो तुम्हें समंदर भी दिखा रहा हूँ, कश्ती की सवारी भी करवा रहा हूँ। प्रियमनु, जागृति और सबके आंसर्स बिल्कुल करेक्ट आ रहे हैं। अभी भी जिन दरिंदों ने वीडियो को लाइक नहीं किया वो लाइक कर देना मेरे दोस्त, ठीक है, बाकी तुम्हारी इच्छा। अगले क्वेश्चन का आंसर मुझे चाहिए मेरे दोस्त आपसे 5 मिनट में। दोस्तों फटाफट से बताओ, एक मोटर Boat तथा जलधारा की चालें 36:5 के अनुपात में है, यानी x और y का रेशियो कितना है 36:5। बोले Boat धारा के अनुकूल दिशा में किसी स्थान तक 5 घंटे 10 मिनट में चलकर जाती है, वापस लौटने में कितना Time लगेगा? मुझे मेरे दोस्त बताना। डाउन स्ट्रीम स्पीड का रेशियो कितना आएगा? 36 प्लस 5 41, और अप स्ट्रीम रेशियो कितना आएगा? 36 माइनस 5 31। दोस्तों डाउन स्ट्रीम स्पीड और up stream speed, down stream speed और अप स्ट्रीम स्पीड का रेशियो 41 31 है। कैसे आया? आपसे बोला speed of a motor boat and water is 36:5, ratio है। मैंने बोला रेशियो हो या असली हो, दोनों को जोड़ूंगा तो डाउन स्ट्रीम स्पीड आएगी x plus Y, और दोनों को घटाऊंगा तो x minus Y आएगी। दोस्तों स्पीड का रेशियो तुमने निकाल लिया 41 और 31 डाउन का और अप का, तो Time का रेशियो सर 31 41। बोल रहे हैं धारा के अनुकूल, अनुकूल बोले तो डाउन स्ट्रीम कहा गया, अलोंग विद the current, मतलब डाउन स्ट्रीम 5 घंटे 10 मिनट। दोस्तों 5 घंटे 10 मिनट यानी 5 6 30, 300 प्लस 10 बोले तो 310 मिनट। आपने बोला हाँ, तो 310 मिनट किसकी वैल्यू है? 31 की। तो 41 की वैल्यू कितनी होगी सर? 410 मिनट होगी। अब 410 मिनट तुम्हारा करेक्ट आंसर है, पर उसे घंटे और मिनट में चेंज करना है। मैंने बोला जब मैं 410 को 60 से डिवाइड करता हूं तो 6 बार कटता है 360 तक। डिवाइड तो तुम कर लोगे, रिमाइंडर निकालना आता होगा ना इस उम्र में। तो 60 इंटू 6 360, 6 घंटे 50 मिनट, 6 घंटे 50 मिनट। ऑप्शन सी मेरे प्यारे दोस्तों तुम्हारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, 6:50। समझ में आया ना? अरे Boat की स्पीड और पानी की स्पीड, मैंने कहा दोनों को जोड़ ले तो डाउन स्ट्रीम स्पीड आएगी और दोनों को घटा लो तो अप स्ट्रीम स्पीड आएगी। डाउन स्ट्रीम स्पीड और अप स्ट्रीम स्पीड का रेशियो, तो Time का रेशियो उल्टा, Time का रेशियो 31 डाउन स्ट्रीम में है धारा के साथ, तो वो है कितना, 5 घंटे 10 मिनट। मैंने बोला 310 मिनट हो गए, एक घंटे में 60 मिनट होते हैं तो 5 इंटू 60 300 प्लस 10 310 मिनट, 310 मिनट 31 के बराबर है, तो धारा के अनुकूल यानी वापस लौटने में, तो प्रतिकूल अपस्ट्रीम कितना Time लग जाएगा सर? 410 मिनट लग जाएगा। अब 410 मिनट को घंटे और मिनट में चेंज करना है। अगर ये इस उम्र में तुम नहीं कर सकते दोस्तों तो तुम्हें बादाम खाने की ज़रूरत है। क्या खाने की ज़रूरत है? बादाम खाने की ज़रूरत है। Is that clear? Very nice Naman Tomar, और उम्मीद करता हूँ तुम्हारी पहली क्लास से अंतिम क्लास का सफ़र बहुत सुनहरा रहेगा और डेफिनेटली आने वाले एग्जाम में तुम सक्सेसफुल रहोगे। मेरे प्यारे दोस्तों 10वां क्वेश्चन देखिए। बोले एक व्यक्ति धारा की दिशा में तैरते हुए 15 किलोमीटर एक घंटे में तैर लेता है। यदि धारा की गति 5 किलोमीटर प्रति घंटा हो और वही व्यक्ति उतनी ही दूरी धारा के विरुद्ध तैरते हुए कितने समय में तय कर लेगा? आंसर देना दोस्तों। क्या कह रहे हैं? A man swims downstream a distance of 15, downstream distance of 15 in 1 hour, मतलब 15 किलोमीटर प्रति घंटा उसकी अनुप्रवाह चाल हो गई। आपने बोला हाँ सर। बोले इसमें धारा की स्पीड तो 5 थी, सुनना ध्यान से, धारा की पानी की स्पीड 5 है, डाउन स्ट्रीम में पानी ने हेल्प किया होता है। मेरी इस 15 में से 5 तो पानी की स्पीड थी, मतलब x कितनी हो गई 10 और y कितनी है सर? y दी है 5। अगर अब तुम में से कोई आदमी सिर में खुजली करे कि समझ में नहीं आया तो फिर से सुने भाई, ये कौन सी स्पीड है सर? ये डाउन स्ट्रीम स्पीड है। अगर हर बार तुम x plus y x minus y लिखोगे तो बहुत Time लग जाएगा एग्जाम में तुमको। मैं बोल रहा हूं भैया 15 कौन सी स्पीड है? डाउन स्ट्रीम, और उसमें स्ट्रीम है 5, तो तुम्हारे इस 15 में से 5 तो पानी का धक्का था, तुम्हारी ओरिजिनल स्पीड कितनी थी सर? ओरिजिनल स्पीड 10 थी, x और y है 5, y है 5। बोले धारा के विरुद्ध तैरते हुए कितने समय में तय कर लेगा? मुझे बताओ धारा के विरुद्ध यानी अपस्ट्रीम स्पीड कितनी हो जाएगी? 5। बोले उतनी ही दूरी, उतनी ही दूरी मतलब 15 किलोमीटर की ही दूरी इस 5 की स्पीड से कितने समय में तय कर लेगा? मैंने बोला 3 घंटे में तय कर लेगा। Option D is the correct answer. Ashiq Kumar 1.5 घंटा नहीं दोस्त, 1.5 घंटा नहीं, 3 घंटा। 1.5 घंटा तो 15/10 करते, शांत जल में, स्टिल वाटर में 1.5 घंटा लगाता। भाई 10 क्या निकली सर? 10 निकली Boat की स्पीड, 5 पानी की स्पीड दी है। अब पानी के अपोजिट जाएगा, कैसे जाएगा? सेम डिस्टेंस अप स्ट्रीम, तो अप स्ट्रीम जाएगा, पानी के विपरीत जाएगा, तो स्पीड माइनस होके 5 रहेगी, डिस्टेंस अभी भी 15 है, तो 15/5 3 घंटे लगेंगे। ऑप्शन डी मेरे प्यारे दोस्तों तुम्हारा करेक्ट आंसर होगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों आज की क्लास को मैं यहाँ समाप्त करते हुए तुम्हें ये 11वां क्वेश्चन होमवर्क देकर जा रहा हूँ। इसको दोस्तों क्लास खत्म हो जाए उसके बाद कमेंट करके बताना इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। और उम्मीद करता हूं मेरी क्लास तुम्हारे चेहरे पर मुस्कुराहट और तुम्हारे जीवन में विश्वास दोनों की पूर्ति कर पाए, ऐसा मैं तुमसे ईश्वर से प्रार्थना करूंगा और हमेशा तुम्हें अपनी प्रार्थनाओं का हिस्सा बना के रहूंगा। ठीक है। ना साहिल ना दरिया ना कश्ती से प्यार है मुझे, ना साहिल ना दरिया ना कश्ती से प्यार है मुझे, वो नज़र अभी तक नहीं आई जिसका इंतज़ार है मुझे। ना कश्ती ना दरिया ना साहिल से प्यार है मुझे, वो नज़र नहीं आई अभी तक जिसका इंतज़ार है मुझे। और मुझे किसका इंतज़ार है? तुम्हारा एग्ज़ाम की खोपड़ी में छेद करने का मुझे इंतज़ार है, तो वो जल्द से जल्द नज़र आएगा। इस उम्मीद और इस ब्लेसिंग के साथ इस क्लास को यहीं ख़त्म करता हूँ। अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, खूब पढ़ें और ईश्वर से हमेशा अपने माता पिता के स्वस्थ रहने की प्रार्थना ज़रूर करें। Bye bye, have a nice day.